Good evening dear student, I am Pradeep Kumar Sahu, assistant professor horticulture. तो आज का हमारा लेक्चर है production technology for ornamental crops, medicinal and aromatic plants and landscaping, Bharati college of agriculture Durg. आज हम देखेंगे कि मेडिसिनल क्रॉप्स Aloevera की खेती कैसे करते हैं। तो फर्स्ट हम इसका पहले जानते हैं कि क्या इसका बॉटनिकल नेम है, क्या कॉमन नेम है। तो इसका कॉमन नेम है Aloevera, इसको घृत कुमारी भी कहा जाता है। सेकंड है इसका बॉटनिकल नेम एलोए बारबेडेंसिस और इंग्लिश नेम है lily of the desert, first aid medicine plant. Family है इसकी लिलिएसी। क्रोमोसोम नंबर है two N fourteen, two N is equal to चौदह। ओरिजिन है इसका मेडिटेरियन रीजन। इकोनॉमिक पार्ट्स है leaf gel and leaf extract. Active principle है aloin, barbaloin, aloe emodin, isoemodin. Inflorescence है इसका स्पाइक बोलते हैं। Mode of pollination cross pollinated crops है। अब हम देखते हैं कि इसका uses. It is used in cosmetic industries. जैसे कि आप सभी जानते हैं कि Aloevera का जेल, Aloevera का सोप, Aloevera का कॉस्मेटिक, परफ्यूम्स, सब चीज़ जो है इससे तैयार किया जाता है या प्रिपेयर किया जाता है। Then second, aloe vera gel is contains a glucomannan which is a polysaccharides similar to guar. Third है पेरिनुअल सैलो रूटेड प्लांट। यह जो है उथली जड़ों वाली फसल है या क्रॉप्स हैं medicinal plant. Flowers are yellow to rich orange in colour. Flowers colour इसका येलो, पीला या रिच ऑरेंज रहता है। फ्लावर is actinomorphic, इसका फ्लावर जो है एक्टिनोमॉर्फिक साइज का होता है। वैरायटीज सीमेप से निकली हुई वैरायटीज हैं Sheetal, released by CIMEP Lucknow. Propagation, जैसे कि इसका प्रोपागेशन है रूट सकर्स और राइजोम्स, और कटिंग्स इसके लिए लगाते हैं अट्ठाईस हज़ार से चौंतीस हज़ार सकर्स पर हेक्टेयर। अब इसकी हार्वेस्टिंग देखते हैं कि एट मंथ्स आफ्टर प्लांटिंग, आठ माह जब फसल हो जाए प्लांटिंग के बाद, तब इसकी जो है हार्वेस्टिंग कर लिया जाता है। यील्ड इसकी उपज देखते हैं दस हज़ार से बारह हज़ार के जी पर हेक्टेयर। ये हुआ एक शॉर्ट ब्रीफ, शॉर्ट ब्रीफ डिफिकेशन। अब हम देखते हैं इसका पूरा डिटेल्स जो है कैसा, क्या, किस टाइप से नेचर का होता है प्लांट जो है। अब हम देखते हैं कि भूमि एवं जलवायु। घृत कुमारी Aloevera विभिन्न प्रकार की मिट्टियों में उगाया जा सकता है, परंतु यह हल्की रेतीली दोमट एवं भारी दोमट मिट्टियों में अच्छी प्रकार से वो उगता है। वैसे यह पौधा असिंचित रेतीली, पथरीली, ढलानदार भूमि के लिए ज़्यादा उपयुक्त माना जाता है। यह फसल जल भराव की स्थिति जो है सहन नहीं कर पाती है। पीएच मान 6.5 से 8.5 तक के, अधिकतम जो है 9.5 पीएच तक के हो उपयुक्त है। ज़मीनों में इस प्रकार की जो ज़मीनें हैं उसमें अच्छी इसकी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट देखा गया है। शुष्क जलवायु हल्की ज़मीनों के लिए यह उपयुक्त फसल है। इसकी खेती के लिए गर्म, आर्द्र से अर्ध शुष्क तथा उष्णकटिबंधीय जलवायु उपयुक्त होते हैं। फसल को तुषार अथवा पाला फ्रॉस्ट से बचाने की आवश्यकता होती है। वैसे सामान्यतः इस फसल के लिए गर्म तथा शुष्क जलवायु ज़्यादा उपयुक्त होती है। उन्नत किस्में देखते हैं जैसे कि एलोइन तथा जल उत्पादन की दृष्टि से national bureau of plant genetic resources New Delhi द्वारा Aloevera की कई प्रजातियाँ निकाली गई है, जिसमें आई सी ग्यारह सोलह, आई सी ग्यारह बारह सड़सठ, आई सी ग्यारह बारह सत्तर के पौधों से एलोइन एवं उच्च कोटि के Aloevera जेल अच्छी मात्रा में मिलता है। सीमेप लखनऊ से विकसित एक उन्नत प्रजाति है अकंचा ए एल वन, जो कि अच्छी वेराइटीज हैं। बुआई है इसका प्रवर्धन देखते हैं कि Aloevera की खेती करने सर्वप्रथम खरपतवार, घास आदि वीड्स फ्री होना चाहिए। ग्रीष्म ऋतु में दो से तीन बार खेत की जुताई करनी चाहिए, गहरी जुताई करना चाहिए, क्योंकि Aloevera की जड़ें ज़मीन में ज़्यादा गहरी डीप नहीं जाती हैं। इस प्रकार दो से तीन जुताई करके खेत को अच्छे से तैयार कर लेना चाहिए। भूमि की एक या दो से अच्छी जुताई करने के बाद पाटा चला चला देना चाहिए ताकि बिदा या सॉइल जो है समतल लेवलिंग हो जाए। उसके बाद में ऊँची क्यारियाँ बनाकर 50 इंटू फिफ्टी सेंटीमीटर की पर पौधों का रोपण करना चाहिए। इसका प्रवर्धन के लिए सकर्स अथवा जड़दार पौधे जो बगल में निकलने वाले छोटे पौधे होते हैं अथवा बीजों का उपयोग भी किया जा सकता है। पौधरोपण के लिए खेत तैयार हो जाने पर मेड़े अथवा ऊँची क्यारियाँ 50 सेंटीमीटर की दूरी पर बनाई जाती है। इन 50 इंटू पचास सेंटीमीटर पर सकर्स जो है रोपित किए जाते हैं और कटिंग से या सकर से किया जाए तो चालीस हज़ार से पैंतालीस हज़ार सकर्स आवश्यकता पड़ती है। अब हम देखते हैं कि भूमि एवं जलवायु। घृत कुमारी Aloevera विभिन्न प्रकार की मिट्टियों में उगाया जा सकता है, परंतु यह हल्की रेतीली दोमट एवं भारी दोमट मिट्टियों में अच्छी प्रकार से वो उगता है। वैसे यह पौधा असिंचित रेतीली, पथरीली, ढलानदार भूमि के लिए ज़्यादा उपयुक्त माना जाता है। यह फसल जल भराव की स्थिति जो है सहन नहीं कर पाती है। पीएच मान 6.5 से 8.5 तक के, अधिकतम जो है 9.5 पीएच तक के हो उपयुक्त है। ज़मीनों में इस प्रकार की जो ज़मीनें हैं उसमें अच्छी इसकी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट देखा गया है। शुष्क जलवायु हल्की ज़मीनों के लिए यह उपयुक्त फसल है।
इसकी खेती के लिए गर्म, आर्द्र से अर्ध शुष्क तथा उष्णकटिबंधीय जलवायु उपयुक्त होते हैं। फसल को तुषार अथवा पाला फ्रॉस्ट से बचाने की आवश्यकता होती है। वैसे सामान्यतः इस फसल के लिए गर्म तथा शुष्क जलवायु ज़्यादा उपयुक्त होती है। उन्नत किस्में देखते हैं जैसे कि एलोइन तथा जल उत्पादन की दृष्टि से National Bureau of Plant Genetic Resources New Delhi द्वारा Aloevera की इसके बुआई के लिए उपयुक्त समय है सितंबर अक्टूबर, इसके लिए सर्वाधिक उपयुक्त पाया गया है। अब हम देखते हैं कि मैन्यूर्स एंड फर्टिलाइजर्स Aloevera के लिए अच्छी पैदावार प्राप्त करने के लिए पाँच से दस टन गोबर की सड़ी खाद, कंपोस्ट अथवा वर्मी कंपोस्ट खादों का प्रयोग करना जरूरी रहता है। उर्वरक में 50 केजी नाइट्रोजन, 25 केजी फास्फोरस, 25 केजी पोटास प्रति हेक्टेयर आवश्यकता पड़ती है। फास्फोरस पोटास को पहले वर्ष भूमि की तैयारी, लैंड प्रिपरेशन के समय ही मिट्टी में मिला देना चाहिए तथा बाद के वर्षों में गुड़ाई के द्वारा इन्हें भूमि में अच्छी तरह मिश्रित करना चाहिए। नत्रजन को आवश्यकता अनुसार तीन से चार बार में पत्तियों पर घोल बनाकर स्प्रे करना चाहिए। सिंचाई एवं जल निकासी। घृत कुमारी Aloevera ऐसा पौधा है जो शुष्क भूमि में भी उगाया जा सकता है, सिंचाई की सुविधा वाले भूमि में भी उगाया जा सकता है। तो इस प्रकार ग्रीष्म ऋतु में जब गर्मी पूरे जोरों पर हो उस समय इसको सिंचाई की आवश्यकता होती है। किसी भी स्थिति में भूमि पर दलदल नहीं होनी चाहिए, ज़्यादा पानी जो है खेत पर भरा रही नहीं होना चाहिए। अब वीड्स कंट्रोल, खरपतवार नियंत्रण कैसे करते हैं? तो निंदाई गुड़ाई करना आवश्यक है, जैसे पौधे के उचित बढ़वार, उसके डेवलपमेंट के लिए खरपतवारों से मुक्त रखना जरूरी है। हाथ से गुड़ाई करने के कारण ही भूमि में नमी बना रहता है, जिससे पौधों को फैलने के लिए एक पर्याप्त सूटेबल इन्वायरमेंट मिलता रहता है। इंसेक्ट एंड पेस्ट, इसके Aloevera के प्रमुख डिजीज़ हैं जैसे कि पत्तियों व तनों का सड़ना, पत्तियों की धब्बों वाली बीमारियां जो कि फफूंदी, फंगस अल्टरनेरिया अल्टरनेटा एवं फ्यूजेरियम सोलेनाई के द्वारा होता है। इसका कंट्रोल के लिए मैनकोजेब, रिडोमेल, डाइथेनजेस 78 या क्लोरोथेनियल 2.0 से 2.5 ग्राम पर लीटर पानी में सॉल्यूशन बनाकर के छिड़काव किया जाता है। फसल की कटाई, पौधों पौधों की रोपाई के समय के अनुसार 10 से 15 महीनों में घृत कुमारी की या Aloevera की पत्तियां काटने योग्य हो जाती हैं। पत्तियों की एक साथ कटाई न करके पूरी तरह से तैयार पौधों में से तीन से चार नीचे की पत्तियों को पहले तोड़नी चाहिए या काटनी चाहिए। लगभग एक वर्ष बाद वर्ष में तीन से चार बार पत्तियों की तुड़ाई या कटाई करनी चाहिए। यदि उचित देखरेख की जाए तो करीब तीन वर्ष तक के लाभकारी फसल मिलती रहती हैं। तीन वर्ष के बाद उपज गिरने लगती है तथा फसल में बीमारियों का प्रकोप बढ़ जाता है। अतः तीन वर्ष के बाद पुनः खेती जो है आ, फिर से ट्रांसप्लांटिंग या सोइंग करना चाहिए, इसके लिए उपयुक्त हो। अब हम देखते हैं कि इसकी उपज, ताज़ा पत्तियों की पैदावार लगभग 50 से 60 टन प्रति हेक्टेयर प्रथम वर्ष में प्राप्त की जा सकती है, परंतु यह उपज जो है जलवायु।
इसके बुआई के लिए उपयुक्त समय है सितंबर, अक्टूबर, इसके लिए सर्वाधिक उपयुक्त पाया गया है। अब हम देखते हैं कि मैन्यूर्स एंड फर्टिलाइजर्स। Aloevera के लिए अच्छी पैदावार प्राप्त करने के लिए पाँच से दस टन गोबर की सड़ी खाद, कंपोस्ट अथवा वर्मी कंपोस्ट खादों का प्रयोग करना जरूरी रहता है। उर्वरक में 50 केजी नाइट्रोजन, 25 केजी फास्फोरस, 25 केजी पोटास प्रति हेक्टेयर आवश्यकता पड़ती है। फास्फोरस पोटास को पहले वर्ष भूमि की तैयारी, लैंड प्रिपरेशन के समय ही मिट्टी में मिला देना चाहिए तथा बाद के वर्षों में गुड़ाई के द्वारा इन्हें भूमि में अच्छी तरह मिश्रित करना चाहिए। नत्रजन को आवश्यकता अनुसार तीन से चार बार में पत्तियों पर घोल बनाकर स्प्रे करना चाहिए। सिंचाई एवं जल निकासी। घृत कुमारी Aloevera ऐसा पौधा है जो शुष्क भूमि में भी उगाया जा सकता है, सिंचाई की सुविधा वाले भूमि में भी उगाया जा सकता है। तो इस प्रकार ग्रीष्म ऋतु में जब गर्मी पूरे जोरों पर हो उस समय इसको सिंचाई की आवश्यकता होती है। किसी भी स्थिति में भूमि पर दलदल नहीं होनी चाहिए, ज़्यादा पानी जो है खेत पर भरा रही नहीं होना चाहिए। अब वीड्स कंट्रोल, खरपतवार नियंत्रण कैसे करते हैं? तो निंदाई गुड़ाई करना आवश्यक है, जैसे पौधे के उचित बढ़वार, उसके डेवलपमेंट के लिए खरपतवारों से मुक्त रखना जरूरी है। हाथ से गुड़ाई करने के कारण ही भूमि में नमी बना रहता है, जिससे पौधों को फैलने के लिए एक पर्याप्त सूटेबल इन्वायरमेंट मिलता रहता है। इंसेक्ट एंड पेस्ट, इसके Aloevera के प्रमुख डिजीज हैं, जैसे कि पत्तियों व तनों का सड़ना, पत्तियों की धब्बों वाली बीमारियां जो कि फफूंदी, फंगस अल्टरनेरिया अल्टरनेटा एवं फ्यूजेरियम सोलेनाई के द्वारा होता है। इसका कंट्रोल के लिए मैनकोजेब, रिडोमेल, डाइथेनजेस सेवेंटी एट या क्लोरोथेनियल 2.0 से 2.5 ग्राम पर लीटर पानी में सॉल्यूशन बनाकर के छिड़काव किया जाता है। फसल की कटाई पौधों पौधों की रोपाई के समय के अनुसार 10 से 15 महीनों में घृत कुमारी की या Aloevera की पत्तियां काटने योग्य हो जाती हैं। पत्तियों की एक साथ कटाई न करके पूरी तरह से तैयार पौधों में से तीन से चार नीचे की पत्तियों को पहले तोड़नी चाहिए या काटनी चाहिए। लगभग एक वर्ष बाद वर्ष में तीन से चार बार पत्तियों की तुड़ाई या कटाई करनी चाहिए। यदि उचित देखरेख की जाए तो करीब तीन वर्ष तक के लाभकारी फसल मिलती रहती हैं। तीन वर्ष के बाद उपज गिरने लगती है तथा फसल में बीमारियों का प्रकोप बढ़ जाता है। अतः तीन वर्ष के बाद पुनः खेती जो है आ, फिर से ट्रांसप्लांटिंग या सोइंग करना चाहिए, इसके लिए उपयुक्त हो। अब हम देखते हैं कि इसकी उपज ताज़ा पत्तियों की पैदावार लगभग 50 से 60 टन प्रति हेक्टेयर प्रथम वर्ष में प्राप्त की जा सकती है, परंतु यह उपज जो है जलवायु, भूमि के प्रकार, उन्नत प्रजाति के प्रयोग एवं फसल की अच्छी देखरेख पर निर्भर करता है। इसके उत्पादन से दूसरे और तीसरे वर्ष में 15 से 20 प्रतिशत की वृद्धि हो सकती है। Aloevera की बिक्री तीन प्रकार से की जा सकती है, जैसे इसके ताजे पत्ते परंपरागत साधनों से जूस निकालकर तथा इसका स्वचालित तथा उच्च तकनीक वाली मशीनों से जेल निकाल करके किया जा सकता है।
अब हम देखते हैं इसका इकोनॉमिक प्रॉफिट कितना होता है। प्रतिवर्ष प्रति हेक्टेयर करीब 50 से 60 टन ताजी पत्तियां, जिसका कि भाव या रेट दो हज़ार रुपये प्रति टन होता है, एक लाख से एक लाख बीस हज़ार रुपये प्राप्त होता है। खर्च यदि पैंतीस से चालीस हज़ार रुपये मान ले तो शुद्ध लाभ पैंसठ से अस्सी हज़ार रुपये प्रति हेक्टेयर प्राप्त हो जाता है। अब हम इसके देखते हैं कि भंडारण स्टोरेज कैसे करते हैं। पत्तियों का भंडारण करना एक कठिन समस्या है। पत्तियों को काटने के बाद छः से आठ घंटे के अंदर प्रसंस्करण प्रोसेसिंग जो है कर लेना चाहिए। तो ये हुआ Aloevera की संक्षिप्त कल्टीवेशन।